Hi friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं तीन चीज़ों से ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी बनाऊंगी कि सब देखते रह जाएंगे। आओ देखते हैं कैसे।
पहले हम एक गैस पे कढ़ाई रख देंगे और कढ़ाई में डालेंगे तेल। आप कोई भी ऑयल इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब इस ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम डाल देंगे जीरा। अब जब जीरा अच्छे से चटक चुका है तो इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ प्याज। इसे पिंक होने तक फ्राई करेंगे। और ये थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ये भी डाल देंगे।
अब ये हमारी प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट अच्छे से ब्राउन हो चुका है। तो इसमें हम बनाना करते हैं शुरू सब्जी। तो सबसे पहले हमारे पास जो beans है जिसको हमने कट करके रखा हुआ है उसे डाल देंगे और डालने के बाद इसे अच्छे से चलाएंगे कि सारे ऑयल की कोटिंग और प्याज, गार्लिक और जिंजर का फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाए beans के ऊपर। और अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढककर ऐसे ही रख देंगे। तो गैस को कर दें इस टाइम मीडियम लो फ्लेम पर और इसे पाँच मिनट तक के लिए ऐसे ही गलने दें। तो अब फाइव मिनट्स हो चुके हैं। अब इसे हम खोल के देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये अच्छे से गल चुकी है, इसका कलर भी ट्रांसपेरेंट हो गया है। आपको दिख रहा होगा कि ऑयल कितने अच्छे से beans के ऊपर दिख रहा है। अब इसे हम एक बार चलाएंगे और इसमें डाल देंगे हम और सब्जियां जो हमने कट करके रखी हैं। जैसे मैंने आज आपको कहा कि हम सिर्फ तीन चीज़ों से बनाएंगे, तो तीन चीज़ें हैं मेरी ये aloo gajar beans. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ aloo gajar beans की sabji. ये बहुत इजी है और बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही कम मसालों में बनके तैयार हो जाती है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे रोटी के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ या लंच बॉक्स में या टिफ़िन में जैसे चाहें यूज़ कर सकते हैं। ये sabji हर तरह से हेल्दी और टेस्टी होती है। तो अब मैंने इसमें डालने हैं कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे पास नमक। तो इसमें हम नमक टेस्ट के हिसाब से डालें। अगर आप थोड़ा ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा डाल दें, नहीं तो फिक्स इसमें आधी स्पून काफ़ी है, क्योंकि मैंने इसमें दो बड़े आलू, ढाई सौ ग्राम गाजर और ढाई सौ ग्राम beans लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसे थोड़ी देर ऐसे ढककर पकने देंगे।
अब हम इसे फिर से खोल के देखते हैं कि हमारी सब्जियां गली हैं या कि नहीं। तो फ्रेंड्स, स्टीम अच्छे से बन चुकी है और सब्जियों का कलर भी चेंज हो गया है। तो पहले हम इसे चलाएंगे कि कहीं ये नीचे लगी तो नहीं है, क्योंकि अभी तक हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। ये सब्जी अपनी ही स्टीम से पककर तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा कि सब्जी आधी गली सी हो गई है, लेकिन अभी ये थोड़ी कच्ची है। तो अभी इसे हम एक बार और ढक देंगे और ढकने के बाद आगे देखिए हम क्या करते हैं। तो अब हम लेंगे एक कटोरी और इस कटोरी के अंदर डालेंगे हम सबसे पहले हल्दी और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ये है मेरे पास आधा चम्मच गरम मसाला। अब इन तीनों चीज़ों को डालकर हम इसमें डालेंगे थोड़ा पानी और पानी डालने के बाद इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे, लेकिन उससे पहले इसे अच्छे से चला लेंगे। तो मैंने सिर्फ कटोरी में 3 मसाले डाले हैं, हल्दी, गरम मसाला और कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। और अब इसमें 4 चम्मच पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हमारे पास मसालों का एक घोल बनके तैयार हो गया। अब इसे हम रखेंगे साइड में। तो ये मसालों का घोल और एक टमाटर को मैंने कट करके रखा है। अब हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा कि सब्जी अब गल चुकी है। तो अब जो हमारे पास मसालों का घोल तैयार किया है उसे हम इसमें डाल देंगे। तो ये तीनों मसालों का घोल मैंने इसमें डाल दिया है और अब इसे एक बार चला देंगे, जिससे मसाले अच्छे से हमारी सब्जी में मिक्स हो। और अब इसे हम 2 मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए भूनेंगे। अब हमारी सब्जी और मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। आपको दिख रहा होगा कि कढ़ाई ने मसाले और सब्जी को अच्छे से मिक्स कर दिया, उसमें बिल्कुल भी आपको पानी नीचे नज़र नहीं आ रहा होगा। तो इसका मतलब है कि सब्जी और मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे वही कटा हुआ टमाटर, जिसको हमने काट के साइड में रखा हुआ है। तो इस टाइम हमारी सब्जी ऑलमोस्ट पक चुकी है। टमाटर डालने से इसका फ्लेवर और टेस्टी हो जाएगा और इसमें थोड़ा सा खटास वाला जो टेस्ट आएगा वो सब्जी की और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाएगा। तो इसलिए हम आप टमाटर का इस्तेमाल ज़रूर करें। अगर आप टमाटर नहीं डालते तो इसमें हम थोड़ा सा अमचूर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दें और मिक्स करके इसे 5 मिनट के लिए ऐसे ही मीडियम गैस पर पकने दें, जिससे क्या होगा कि टमाटर का जो पानी होगा वह इस सब्ज़ी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा और टमाटर गल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अभी 5 मिनट हो चुके हैं और हम इसे फिर से खोल कर देखते हैं कि हमारी सब्ज़ी और टमाटर किस तरह से मिक्स हुए हैं। तो ये देखो, ये बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब मैं आपको इसे दिखाती हूँ कि हमारे aloo beans किस तरह गले हैं या नहीं गले हैं। तो सिर्फ 10 मिनट के अंदर हमारी सब्ज़ी बनके हो गई है तैयार। और यकीन मानिए बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही टेस्टी सब्जी है। तो फ्रेंड्स, हमारी तो aloo beans gajar सिर्फ 3 चीज़ों से बनने वाली सब्जी बनके हो गई है तैयार। तो मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी अगली वीडियो में।
उससे पहले सिर्फ इतना कहूँगी कि अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो, जो बनी है सिर्फ 3 चीज़ों से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो न्यू मेरे साथ जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा लें, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से पहले मिलता रहे। Thanks for watching. Enjoy Geeta Singh recipes.